SureShot Formula के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब का बटन दबा के सब्सक्राइब करें और घंटी को दबा के सेव करें रेगुलर अपडेट्स पाने के लिए। सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे काम रूपिणी विद्यारंभम करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा। ओम जय मां सरस्वती। नमस्कार दोस्तों, SureShot Formula dot com में आपका स्वागत है और आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। 25 जून 2020 का दिन है और रात के दस बजकर चौवन मिनट हो रहे हैं। दोस्तों, ये VIDEO 2-3 मिनट का या छोटा VIDEO रहेगा और इस VIDEO में एक बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन मुझे आप लोगों के साथ शेयर करनी है। इस VIDEO को जल्दी से जल्दी देखिएगा, जैसे ही नोटिफिकेशन आए तुरंत इस VIDEO को देखिएगा क्योंकि ये छोटा VIDEO है। दोस्तों, आप सभी श्योर शॉट परिवार का हिस्सा हैं और मेरा ये फर्ज बनता है कि जो भी मेरे से जुड़ा हुआ है, चाहे वो पेड क्लाइंट है, चाहे वो फॉलोअर है, चाहे वो व्हाट्सएप के माध्यम से, फेसबुक के माध्यम से, ट्विटर के माध्यम से, कम्युनिटी के माध्यम से या कहीं से भी मुझ पे मुझसे जुड़ा है, उसको मैं सही इंफॉर्मेशन दूं। 20 अप्रैल का दिन आपको याद होगा, 20 अप्रैल 2020 में CRUDE ऑयल की एक्सपायरी हुई थी और उसके बाद जो सेटलमेंट हुआ था वो 960 रुपए में बंद होने के बाद इकसठ रुपए में जो सेटलमेंट हुआ था वो माइनस टू थाउजेंड एट एटी फोर का था। लगभग 11,000 कॉन्ट्रैक्ट ऐसे थे, 11,500 कॉन्ट्रैक्ट ऐसे थे जो ओपन रह गए थे। कुछ लोगों ने जानबूझकर अपने कॉन्ट्रैक्ट्स को ओपन छोड़ दिया था और जिसकी वजह से कई लोगों को लाखों रुपए का नुकसान हुआ। जिसका एक लॉट CRUDE भी ओपन रह गया मार्केट में, उसको लगभग 4 लाख रुपए का, साढ़े तीन चार लाख रुपए का नुकसान हुआ था एक लॉट में। आपको ये पता होना चाहिए कि नेचुरल गैस और CRUDE ऑयल दो ही ऐसे कॉन्ट्रैक्ट हैं जो नॉन डिलीवरेबल और कैश सेटल्ड कॉन्ट्रैक्ट हैं और इनका सेटलमेंट होता है जो इनके नाइमेक्स पे जो पीयर ट्रेड करते हैं, यानी कि एनजी जो नाइमेक्स पे ट्रेड करती है और रात में जो क्लोजिंग होगी उसके हिसाब से आपको कल कॉन्ट्रैक्ट रोड नोट में रेट देखने के लिए मिलेगा। अगर आप पोजीशन काट कर नहीं जाएंगे, सेटल करके नहीं जाएंगे, क्लोज करके नहीं जाएंगे। आज 25 जून है, इस उम्मीद में पोजीशन मत छोड़कर जाइएगा कि 111 रुपए है और रात में ये 120 रुपए चलाएगा। कल ये मत कहिएगा कि मुझे ये पता नहीं था कि आज नेचुरल गैस की एक्सपायरी है। कई लोग पिछले CRUDE में ये कहते पाए गए, मुझे कन्फ्रंट करते पाए गए कि मैंने पैसे लिए हैं, मुझे सेबी ने पैसा दिया है, MCX ने पैसा दिया है और इसीलिए मैं उनके लिए, उनकी बुराई करने की जगह ये कह रहा हूं कि कस्टमर को अपनी पोजीशन का ध्यान रखना चाहिए। मैं आज फिर एनजी में बता रहा हूं, आप सब मेरे परिवार का हिस्सा हैं, ये मुझे मेरा फर्ज लगा और मैं पिछले दो VIDEO से ये बात कह रहा हूं कि 25 जून की एक्सपायरी है। जो आज मैंने शाम को VIDEO बनाया उसमें भी मैंने ये बात कही, अभी फिर स्पेशली ये VIDEO बना रहा हूं और आपको बता रहा हूं, आज एक्सपायरी है 25 जून को। अगले 30 मिनट के अंदर आप अपनी पोजीशन काट कर जाइए या उसको रोल ओवर कर लीजिए नेक्स्ट कॉन्ट्रैक्ट में। रात में एनजी क्या करेगी कोई नहीं जानता, किस तरह से इस कॉन्ट्रैक्ट को सेटल किया जाएगा कोई नहीं जानता। अभी कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पर ये लोएस्ट सेटलमेंट प्राइस है जो इस समय चल रहा है MCX पे। तो ये मेरी वार्निंग है आप लोगों को, इंफॉर्मेशन है, आप मेरे परिवार का हिस्सा हैं और इसीलिए सारे काम को किनारे करके मैं एक ट्रेनिंग प्रोग्राम में था क्लाइंट के साथ, उसको रोककर मुझे अपना सबसे पहला फर्ज लगा कि मुझे अपने परिवार को अपडेट करना है ताकि आप लोगों से वो गलती ना हो जो गलती CRUDE ऑयल में हुई थी। तो दोस्तों एनजी एक्सपायर होने वाली है, खत्म होने वाली है, कॉन्ट्रैक्ट कवर होने वाला है, तो आप प्लीज अपने सौदों को सेटल कर लें, किसी भी लालच में ओपन छोड़ के ना जाएं। या अगर आपको लगता है कि आप नेक्स्ट में लेकर जाना चाहते हैं तो कैरी फॉरवर्ड कर लें। अगर आपको लगता है कि इसको मैं यहीं छोड़ देता हूं, मुझे प्रॉफिट या लॉस हो रहा है, तो इसको खत्म कर दें और नए कॉन्ट्रैक्ट को जुलाई को नए सिरे से कल देखिए, पढ़िए और उसमें ट्रेड करने की कोशिश करिए। मैं उम्मीद करता हूं ये इंफॉर्मेशन आपके काम आएगी और अगर कल कुछ उलट पुलट होता है तो शायद आप अपने आप को खुश नसीब समझेंगे कि सही समय पर आपने ये VIDEO देख लिया। अगर ये VIDEO आपको अच्छा लगा हो, मेरा ये प्रयास आपको पसंद आया हो तो इसको लाइक करिए, ज्यादा से ज्यादा ग्रुप में ये इंफॉर्मेशन शेयर करिए, ये छोटा सा VIDEO शेयर करिए। हो सकता है ये तीन मिनट चार मिनट का VIDEO कई लोगों के हजारों लाखों रुपए बचा ले अगर कुछ उल्टा हो जाता है तो। अगर मेरा काम आपको पसंद आ रहा है तो लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि ये इंफॉर्मेशन तुरंत आप तक पहुंचे। मेरी मदद करना चाहते हैं, हमारी टीम को सपोर्ट करना चाहते हैं तो Angel Broking में आप अकाउंट खुलवाएं हमारे लिंक से, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। कोई और इंफॉर्मेशन अगर आप चाहते हैं तो नीचे व्हाट्सएप नंबर दिए हुए हैं, उस पर आप हमें मैसेज कर सकते हैं, आप हमसे बात कर सकते हैं। कुछ डिस्कस करना चाहते हैं तो कभी भी कॉल कर सकते हैं। इस VIDEO को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नेक्स्ट VIDEO में आपसे बहुत जल्दी मुलाकात होगी, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।